ताजा खबरों के लिए सब्सक्राइबें के साथ बैल आइकन को दवाईए और भी सारा टाइम की सारी नोटिशीकिसन पाईए मेरे प्यारे देश्वास्यों नमस्कार 2019 की बिदाई की पल हमारे सामने हैं तीन दिन के भीतर भीतर 2019 बिदाई ले लेगा और हम न सिर्फ 2020 में प्रवेश्च करेंगे, नए साल में प्रवेश्च करेंगे, नए दसक में प्रवेश्च करेंगे, 21 सदी के तीसरे दसक में प्रवेश्च करेंगे। भूमिका निभाएंगे जिनका जन्म 21 सदी में हुआ है जो इस सदी के महत्वपुन मुद्दों को समझते हुए बड़े हो रहे हैं ऐसे युवाओं के लिए आज बहुत सारे शब्दों से पहचाना जाता है कोई उन्हें मिलेनियल्स के रूप में जानता है तो कुछ उन्हें जन्रेशन जैड या तो जैन जैड ये भी कहते हैं और व्यापा ग्रूप से एक बात तो लोगों के दिमाग में फिट हो गई है कि ये सोशल मिडिया जन्रेशन है हम सब अनुभव करते हैं कि हमारी ये पिड़ी बहुती प्रतिभाशाली है कुछ नाया करन करने का अलग करने का उसका ख्वाब रहता है उसके अपने ऑपिडियन भी होते हैं और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है और विशेश के मैं भारत के बारे में कहना चाहूंगा कि इन दिनों युवाओं को हम देखते हैं तो वो व्यवस्ता को पसंद करते हैं सिस्टिम क करें तो वे बेचेन भी हो जाते हैं और हिमत के साथ सिस्टिम को सवाल भी करते हैं मैं इसे अच्छा मानता हूं एक बात तो पक्की है कि हमारे देश के युवाओं को हम यह भी कह सकते अराजक्ता के प्रती नफ्रत है अव्यवस्ता अस्थिरता इसके प्रति उनको बड़ पुरूश इन भेदभावों को पसंद ही करते हैं कभी कभी हम देखते हैं कि हवाई एड़े पर यह तो सिनेमा के थीटर में भी अगर कोई कतार में खड़ा है और बीच में कोई गुज जाता है तो सबसे पहले आवाज उठाने वाले युवाई होते हैं और हमने तो देखा ह है कि ऐसी कोई घटना होती तो दूसरे नवजवान तुरत अपना मोबाईल फॉन निकाल करके उसकी वीडियो बना देते हैं और देखते ही देखते वीडियो वारल भी हो जाता है और जो गलती करता है वो मैसूस करता है कि क्या हो गया तो एक नए प्रकार की विवस्था न देश को नई उचाई पर ले जाना है स्वामी विवेकान जी ने कहा था my faith is in the younger generation the modern generation out of them will come my workers उन्होंने कहा था मेरा विश्वास युवापीडी में है इस आधुनिक generation में है modern generation में है और उन्होंने विश्वास व्यक्त कया था इनी मैंसे मेरे कारकरता निकलेंगे युवाओं के बारे में बात करते हुने उन्होंने कहा युवावस्था की कीमत को न तो आंका जा सकता है और नहीं इसका वर्णन किया जा सकता है यह जीवन का सबसे मुल्यव कालखंड होता है आपका भविश्य और आपका जीवन इस्पन दिरभर करता है कि आप अपनी युवावस्था का उप्योग किस प्रकार करते हैं विवेकानजी के अनुसार युवाव है जो एनर्जी और डाइनेमिजम से भरा है और बढ़लाव की ताकत रखता है मुझे प होगा बलकि युवावों के सामर्थ से देश का विकास करने वाला भी साबूत होगा और भारत आधुनिक बनाने में इस पीडी की भाध बड़ी भूमेका होने वाली है यह मैं साफ अनुवाव करता हूं आने वाली 12 जन्वरी को विवेकानन जेन्ती पर जब देश युवा दिवस मना रहा होगा तब प्रत्य युवा इस दसक में अपने इस दाइत्व पर जरूर चिंतन भी करें और इस दसक के लिए अवश्य कोई संकल्प भी लें मेरे पहरा देश वास्यों आप में से कई लोगों को कन्या कुमारी में जिस रॉक पर स्वामी विवेकानन जी न पांच दसकों में यह स्थान भारत का गौरव रहा है कन्या कुमारी देश और दुनिया के लिए एक आकर्शन का केंद्र बना है राष्ट्र भक्ति से भरे हुए अध्यात्मिक चेतना को अनुभव करना चाहने वाले हर किसी के लिए यह एक तिर्थक्षेत्र बना हुआ है स्रद्धा केंद्र बना हुआ है स्वामी जी के इस मारक ने हर पंत हर आयू के वर्क के लोगों को राष्ट भक्ति के लिए प्रेजित किया है दरिद्र नारेन के सेवा इस मंत्रों को जीने का रास्ता दिखाया है जो भी वहां गया उसके अंदर शक्ति का संचार हो सकारात पक्ता का भाव जगे देश के लिए कुछ करने का जज्वा पैदा हो यह बहुत स्वाभाविक है हमारे मान्य राष्पति महदय जी भी पिछले दिनों इस पचास वर्स निमित रोक मेमोरियल का दोरा करके आये हैं और मुझे खुशी है कि हमारे उप्राष्पति जी भी ग भी भारत में ही ऐसे महत्वपों टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर जा रहे हैं देशवासियों को उससे जुरूर प्रेणा मिलती है आप भी जुरूर जाईए मेरे प्यारे देशवासियों हम अलग-अलग कॉलेजिज में युनिवर्सिटीज में स्कूल्स में पढ़ते तो ह हैं लेकिन पढ़ाई पूरी होने के बाद अलम्नाई मीट एक बहुत सुहाना अवसर होता है और अलम्नाई मीट यह सब नवजवान मिलकर के पुरानी आदों में खो जाते हैं जिनकी 10 साल 20 साल 25 साल पीछे चली जाती हैं लेकिन कभी-कभी ऐसी अलम्नाई मीट विशेस आक अलम्नाई मीट दरसल पुराने दोस्तों के साथ मिलना यादों को ताजा करना इसका अपना एक अलग ही आनंद है और जब इसके साथ शैर्ड परपज हो कोई संकल्प हो कोई भावात्मक लगाव जुड़ जाए फिर तो उसमें कई रंग भर जाते हैं आपने देखा होगा कि अलम्नाई ग्रूप कभी-कभी अपने स्कूलों के लिए कुछ न कुछ योगदान देते हैं कोई कंपूराइज करने के लिए ववस्ताइज खड़ी करते हैं कोई अच्छी लाइबरी बना देते हैं कोई अच्छी पानी की सुविधाई खड़ी कर देते हैं कुछ लोग पुछ नय कमरे बनाने करते हैं, कुछ लोग श्रानृष क माम बैला, कुछ Spike मिर्स पूतियों कुस्त कुछ कर लेते हैं, उनको आनन्द आता है बैरोगंज वेल्ट सेंटर की कहानी जब मैंने अच्छा लगा कि मैं आप लोगों को बताये बिना रह नहीं रहते हैं इस बैरोगंज हेल्ट सेंटर के एनिस्वास्त के अंध्र में मुप्त में हेल्ट चेक अप करवाने के लिए आस-पास-के गाउं हजार ओं लोगों के भीड जुड़ गई अब यह कोई बात सुनकर के आपको अस्षर नहीं होगा आए होंगे लोग जी नहीं बहुत कुछ नया है यह कार्टम सरकार का नहीं था नहीं सरकार का इनिशेट्वी था यह वहां के के आर है सब्कुल के उनके तहर उठाया गया कदम था और इसका नाम दिया था संकल्प 95 संकल्प 95 का अर्थ है उस हाइजसके इस के विद्यार्थियों का संकल्प दरसल इस बैच के विद्यार्थियों ने एक अलमनाई मेट रखी और कुछ अलग करने के लिए सोचा इसमें पूर्वशात्रों ने समाज के लिए कुछ करने की ठानी और उनले जिम्मा उठाया पब्लिक हेल्थ एवर्नेस का संकल्प 95 के इस मुहिम में बेतिया के सरकारी मेडिकल कॉलेज और कई अस्पताल भी जुड़ गए उसके बाद तो जैसे जनस्वास को लेकर एक पूरा अभ्यान ही चल पड़ा निशुल के जांज हो मुपत में दवाएं देना हो या फिर जाग कि जब देश का हर नागरीक एक कदम आगे भड़ता है तो एक सो तीस करोड कदम आगे बढ़ जाता है ऐसी बाते जब समाज में प्रत्यक्षरूरूप में देखने को मिलती हैं तो हर किसी को आनंद आता है संतोष मिलता है और जीवन में कुछ करने की प्रेना भी मिलती है एक तरफ जहां बिहार के बेतिया में पूर्व छात्रों के समुने स्वास्त सेवा का बीड़ा उठाया वही उत्तरपदेश के फुलपूर की कुछ महलाओं ने अपनी जीवनता से पूरे इलाके को प्रेना दी है इन महलाओं ने साबित किया है कि अगर एक जुरता के साथ कोई संकल पले तो फिर परिस्थित्यों को बदलने से कोई रोक नहीं सकता। कुछ समय पहले तक फुलपूर की ये महला है आर्थिक तंगी और गरीवी से परिशान थी। लेकिन इनमें अपने परिवार और समाज के लिए कुछ कर गुजरने का जज़वा था। इन महलाओं ने कादीपूर के स्वयम सहात्य समू वीवयन सेल्फ हेल्फ ग्रूप उसके साथ जुड़कर चपल बनाने का हुनर सिखा। इसे इन्होंने न सिर्फ अपने पैरों में चुभे मजबूरी के कांटे को निकाल फैका बलकि आत्म निर्फर बनकर अपने परिवार का संबल भी बन गई। ग्रामीन आजिविका मिशन की मदद से अब तो यहां चपल बनाने का प्रांड भी स्थापिद हो गया है। जहां आधुनिक मशिनों से चपले बनाई जा रही है। मैं विशेश रुप से स्थानिय पुलीस और उनके परिवारों को भी बधाई देता हूँ। उन्होंने अपने लिए और अपने परिजनों के लिए इन महिलाओं द्वारा बनाई गई चपलों को खरीद कर इनको प्रोथसाहित किया है। आज इन महिलाओं के संकर्व से न केवल उनके परिवार के आर्थिक हारत मजबूत हुए हैं बलकि जीवन स्तर भी उंचा उठा है। जब फुलपूर के पुलीस के जवानों की या उनके परिवार जणों की ये बात सुनता हूँ। तो आपको याद होगा मैंने लाल कीले से 15 आगस को देशवासियों को एक बात के लिए आग्रह किया था। और मैंने कहा था कि हम देशवासी लोकल खरीदने का आग्रह रखें। आज फिर से एक बार मेरा सुझाव है क्या हम स्थानिय स्तर पर बने उत्पादों को प्रोचान दे सकते हैं। क्या अपनी खरीदारी में उन्हें प्रात्विक्ता दे सकते हैं। क्या हम लोकल प्रोडक्ट को अपनी प्रतिष्टा और शांत से जोड़ सकते हैं। क्या हम इस भावना के साथ अपने साथी देशवासियों के लिए सम्रद्य लाने का माध्यम बन सकते हैं। साथियों, महत्मा गांधी ने स्वदेशी की इस भावना को एक ऐसे दीपक के रूप में देखा, जो लाखों लोगों के जीवन को रोशन करता हो, गरीब से गरीब के जीवन में सम्रुद्धि लाता हो. सो साल पहले गांधी जी ने एक बड़ा जनांदुलन शुरू किया था, इसका एक लक्ष था भारतिय उत्पादों को प्रोट्साहित कर रहा है, आत्म निर्वर बनने का यही रास्ता गांधी जी ने दिखाया था. 2022 में हम हमारी आज़ादी के 75 साल पूरे करेंगे, जिस आज़ाद भारत में हम सांस ले रहे हैं, उस भारत को आज़ाद कराने के लिए लक्षावदी सपुतों ने, बेटे बेटों ने अनेक यातना ही सही है, अनेकों ने प्राण की आहुती दी है, लक्षावदी लोगों के त्याग तपस्या बलिदान के कारण जो आज़ादी मिली, जिस आज़ादी का आज हम भरपुल लाब उठा रहे हैं, आज़ाद जिंदगी हम जी रहे हैं, और देश के लिए बनमिटने वाले, देश के लिए जीवन खपाने वाले, नामी, अनामी अनगिनत लोग, शायद मुश्किल से हम बहुत कभी लोगों के नाम जानते होगे, लेकिन उन्होंने बलिदान दिया कुछ सपनों को ले करके, आज़ाद भारत के सपनों को ले करके, सम्रद, सुखी, संपन, आज़ाद भारत के लिए हैं, मेरे प्यारे देशवाशियों, क्या हम संकल्प कर सकते हैं कि 2022 आज़ादी के 75 वर्ष हो रहे हैं, कम सकम ये 2-3 साल हम स्थानिय उत्पात खरीदने का आगरही बने, भारत में बना, हमारे देशवाशियों के हाथों से बना, हमारे देशवाशियों के प्रसिने की जिसमें मह हो ऐसी चीजों को हम खरीद करने का आगर कर सकते हैं क्या मैं लंबे समय के लिए नहीं कहता हूं सिरफ 2022 तक आजादि के 75 साल हो तब तक और यह काम सरकारी नहीं होना चाहिए स्थान सान पर नवजवान आगे आएं छोटे छोटे संगर्षन बनाएं लोगों को प्रेडित करें समझाएं और ताय करें आओ हम लोकल खरी देंगे स्थानिय उत्पादों पर बल देंगे देश वासियों क प्रसिने की जिसमें महक हो वही मेरे आजाद भरत का सुहाना पल हो इस सपनों को लेकर हम चलें मेरे पहले देश वासियों यह हम सब के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि देश के नागिक आत्म निर्भर बने और सम्मान के साथ अपना जीवन यापन करें मैं ऐसी पहल क की चर्चा करना चाहूंगा जिसने मेरा ध्यान खीचा और वह पहल है जम्मु कश्मीर और लदाग का हिमायत प्रोग्राम हिमायत दरसल स्किल्ड डवलप्मेंट और रोजगार से जुड़ा है इसमें 15 से 35 वत तक के किशोर और युवा शामिल होते हैं यह जम्मु कश्मीर के वे लोग हैं जिनकी पढ़ाई किसी कारण पूरी नहीं हो पाई जिने बीच में ही स्कूल कॉलेज छोड़ना पड़ा मेरे पहरा देश्वाजियों आपको जानकर के बहुत अच्छा लगेगा कि इस कारकम के अंतरगत पिछले दो सालों में 18,000 युवाओं को 77 अलग अल स्वरोजगार के और आगे बड़े हैं हिमायत प्रोग्राम से अपना जीवन बदलने वाले इन लोगों की जो कहानिया सुनने को मिली हैं बे सचमुच रदय को छू लेती हैं परवीन फातिमा तमिन नाडू के तिरुपूर की गार्मेंट यूनिट में प्रमोशन के बाद स मविश्वात आया वह आत्म नर्भर हुई है और अपने पूरे परिवार के लिए भी आर्थिक तरक्की का अवसल ने कर आई हैं परविन फातिमा की तरह ही हिमायत प्रोग्राम ने ले लदाक शेत्र के निवासी अन्य बेटियों का भी भाग्य बढ़ला है और यह सभी हिमायत डोडा के फियाज एहमद के लिए बर्दान मन करके आया फियाज ने 2012 में बारवी की परिक्षा पास की लेकिन बिमारी के कारण वो अपनी पढ़ाई जारी नहीं रख सके फियाज दो साल तक रदय की बिमारी से जूचते रहे इस बीच उनके एक भाई और एक बहन क मृत्य भी हो गई एक तरह से उनके परिवार पर परिशानियों का पहाट तूट गया आखिर कर उन्हें हिमायत से मदद मिली हिमायत के जरिये आई टी एन इंफर्मेशन टेक्नोलोजी एनेबल सर्विस में ट्रेनिंग मिली और वे आज पंजाब में नोकरी कर रहे हैं फिय अपना अनुभव साजा करने के लिए बुराया गया अपनी कहानी सुनाते समय उनकी आंखों में से आंसु छलक आए इसी तरह अनंतनांक के रकीब उल्रह्मां आर्थिक तंगी के चलते अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाए एक दिन रकीब को अपने ब्लॉक में जो एक ले लिया यहां ट्रेनिंग पूरी करने के बाद आज वह एक कॉर्परेट हाउस में नोकरी कर रहे हैं हिमायत मिशंद से लाभानवित प्रतिभासाली युवाहों के ऐसे कई उदारण है जो जम्मु कश्मीर में परिवर्तन के प्रतिक बने हैं हिमायत कारकम सरकार ट्रेनि देने वाली कंपनिया और जम्मु कश्मीर के लोगों के बीच एक बहतरीन तान्मिल का आदर्स उदार्ण है इस कारकम ने जम्मु कश्मीर में युवाहों के अंदर एक नया आत्मविश्वात जगाया है और आगे बढ़ने का मार्ग भी प्रसस्त किया है मेरे प्यारे देश्वासियों 26 तारीक को हमने इस दसक का आखरी सुर्य ग्रहन देखा सैथ सुर्य ग्रहन की इस घटना के कारण ही माई गौव पर रिपून ने बहुती इंट्रेस्टिंग कमेंट लिखा है वे लिखते हैं नमस्कार थर मेरा नाम रिपून है मैं नौर्धिस का रहने वाला हूँ लेकिन इंदेनों साउथ में काम करता हूँ एक बात मैं आपसे सहर करना चाहता हूँ मुझे आद है हमारे ख्षेतर में आस्मान साफ होने की विजए से हम घंटों आस्मान में तारों पर टक्ट की लगाए रखते थे स्टार गेजिंग मुझे बहुत अच्छा लगता था अब मैं एक प्रोफेशनल हूँ और अपने दिन चेरिया के कारण मैं इन चीजों के लिए समय नहीं दे पा रहा हूँ क्या आप इस विशे पर कुछ बात कर सकते हैं क्या विशेश रूप्स एस्ट्रोनोमी को युगाओं के बीच में कैसे पॉपिलर किया जा सकता है मेरे पहरे देश्वाजियों मुझे सुझाव बहुत आते हैं लेकिन मैं कह सकता हूँ इस प्रकार का सुझाव शायद पहली तारीक को ही सुर्य गरहन हुआ है तो लगता है कि शायद इस विशे में आपको भी कुछ रुची रहेगी तमाम देश्वाजियों विशेस तौर पर मेरे विवास साथियों की तरह मैं भी जिस दिन 26 तारीक को सुर्य गरहन था तो देश्वाजियों की तरह मुझे भी और जैसे मारी वापीठी के मन में जो उत्सा था वसा मेरे मन में भी था और मैं भी सुर्य गरहन देखना चाहता था लेकिन अपसोस की बात ये रही कि उस दिन दिल्ली में आसमान में बादल चाय हुए थे और मैं वो आनन तो नहीं ले पाया हाला कि टीवी पर कोजिकोड और भारत के दूसरे हिसों में दिख रहे सूर्य गरहन की सुंदर तस्विरे देखने को मिली सूर्य चमकती हुई रिंग के आकार का नजर आ रहा था और उस दिन मुझे कुछ इस विशे के जो एक्सपर्स हैं उनसे समभाद करने का आउसर भी मिला और वो बता रहे थे कि ऐसा पहें का अकार बन जाता है यह सूर्य गरहन एक एनुलर सोलर एकलिप्स जिसे वलाई गरहन या कुम्डर गरहन भी कहते हैं गरहन हमें इस बात की याद दिलाते हैं कि हम प्रुथवी पर रहकर अंतरिक्ष में घूम रहे हैं अंतरिक्ष में सूरिय, चंद्रमा एवम अन्य ग्रहों जैसे और खगोल ये पिन गुमते रहते हैं चंद्रमा की छाया से ही हमें ग्रहन के अलग-अलग रूप देखने को मिलते हैं साथियों भारत में एस्ट्रोनॉमी याने खगोल विज्यान का बहुत ही प्राचीन और गवरोशाली इत्यास रहा है आकास में टिम्टिमा को पता होगा कि भारत के अलग-अलग थानों में भावती भव्य जंतरमंतर है देखने योग्य है और इस जंतरमंतर का एस्ट्रोनॉमी से गहरा सबंध है महान आर्यभट की विलक्षन प्रतिवह के बारे में कौन नहीं जानता अपनी कालक्रिया में उन्होंने सूर्य ग्र उन्होंने मैथमेटिकली बताया कि पृत्वी की चाया या शैडो की साइज का कैलकुलेशन कैसे कर सकते हैं उन्होंने ग्रहन के डुरेशन और एक्स्टेन को कैलकुलेट करने की भी सर्टिक जानकारिया दी भासकर जैसे उनके शिश्यों ने इस पिरिट को और इस को आगे बढ़ाने के लिए भर्षक प्रयास किये बाद में चौदवी पंदरवी शदी में केरल में संगम ग्राम के माधव इन्होंने ब्रह्मान में महजुद ग्रहों की स्थिति की गणना करने के लिए कैलकुलस का उपयोग किया रात में दिखना वाला आस्मान सिर्फ ज कच्छी नेविगेशन टेक्निक्स एन वोयजीज इस पुस्तक का अनावरण किया था यह पुस्तक एक प्रकार से तो मालम की डायरी है मालम एक नाविक के रूप में जो अनुभव करते थे उन्होंने अपने तरीके से उसको डायरी में लिखा था अधुनिक युगी में उ आलम ने पोथी में आस्मान का तारों का तारों की गति का बढ़न किया है और यह साब बताया है कि समंदर में यात्रा करते समय तारों के साहरे दिशा तय की जाती है डेस्टिनेशन पर पहुंचने का रास्ता तारे दिखाते हैं मेरे पहरे देशवासियों एस्ट्रोनोमिक एक्षेत्र में भारत काफी आगे है और हमारे इनिसेटिवस पाथ ब्रेकिंग भी है हमारे पास पूने की निकट विशाल काय मिटर वेव टेलिसकोप है इतना ही न 2016 में बेल्जियम के तत्कालिन प्रधानमंत्री और मैंने नैनिताल में 3.6 मीटर देवस्थल अप्टिकल टेलिसकोप का उधारन किया था इसे एशिया का सबसे बड़ा टेलिसकोप कहा जाता है इस रो के पास एस्ट्रो सेट नाम का एक एस्ट्रोनोमिकल सेट्रिलाइट है सूरिय के बारे में रिसर्च करने के लिए इस रो आदित्य के नाम से एक दूसरा सेट्रिलाइट भी लौंच करने वाला है खगोल विज्ञान को लेकर चाहे हमारा प्राचिन ग्यान हो या आधुनिक उपलद्या हमें इनने अवश्य समझना चाहिए और उन पर घर्व करना चाहिए आज हमारी वा वैज्ञानिकों में न केवल अपने वैज्ञानिक इत्यास को जानने के लड़क दिखाई परती हैं बलकि वे एस्ट्रोनॉमी के भविश को लेकर भी एक द्रड इच्छा सकती रखते हैं हमारे देश के प्रेनेटोरियम नाइट स्काय को समझने के साथ स्टार गेजिंग को शौक के रूप में विक्सित करने के लिए भी मोटिवेट करते हैं कई लोग एमेच्वर टेलिस्कोप्स को छतों या बालकनीज में लगाते हैं स्टार गेजिंग से रूरल केंप्स और रूरल पिक्निक को भी बढ़ावा मिल सकता है और कई ऐसी स्कूल कॉलिजीज हैं जो एस्ट्रोनोमी के कलब भी गटन करते हैं और उस प्रवु को आगे भी बढ़ाना चाहिए मेरे पहरे देश्वास्यों हमारे संसत को लोगतंत्र के मंदी के रूप में हम जानते हैं एक बात का मैं आज बड़े गर्व से उलेक करना चाहता हूं कि आपने जिन प्रतिनीधियों को चून करके संसत में भेजा है उन्होंने पिछले 60 साल के सारे विक्रम तोड़ दिये हैं पिछले 6 मास में सतरवी लोगसभा के दोनों सत्र बहुत ही प्रोड़क्टिव रहे हैं लोगसभा ने तो 114 प्रतिशत काम किया तो राजसभा ने 94 प्रतिशत काम किया और इससे पहले बजेट सत्र में करीब 135 फिस्दी काम किया था देर देर रात तक संसद चली ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि सभी संसद इसके लिए बधाई के पात्र है अभिनंदन के अधिकारी है आपने जिन जन प्रतिनीजियों को भेजा है उन्होंने 60 साल के सारे रेकोर्ड तोड़ दिये है इतना काम होना अपने आप में भारत के लोकतंत्र की ताकत का भी और लोकतंत्र के प्रति आस्था का भी परिचायक है मैं दोनों सदोनों के पिठासिन अधिकारियों सभी राजनितिक दलों को सभी सांसदों को उनकी इस सक्रिय भूमिका के लिए बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं परे प्यारे चंद्रमा की गती केवल ग्रहन तय नहीं करती हैं बलकि कई सारी चीजे भी इससे जुड़ी हुए हैं हम सब जानते हैं कि सूर्य की गती के आधार पर जन्वरी के मध्य में पूरे भारत में विभिन्र प्रकार के त्योहार मनाए जाएंगे पंजाब से लेकर तमिल्नारु त तक और गुजरात से लेकर असम तक लोग अनेक त्योहारों का जश्म मनाएंगे जन्वरी में बड़े ही दुमताम से मकर संक्रांति और उत्तराण मनाए जाता है इनको उर्जा का प्रतिक भी मना जाता है इसी दोरान पंजाब में लोड़ी तमिल्नारु में पंगल असम मे अग्भी हूँ भी मनाए जाएंगे योतोहार किसानों के समुरुद्य और फसलों से बहुत निकरता से जुड़े हुए है योतोहार हमें भारत की एक्ता और भारत की विवित्ता के बारे में यहाद दिलाते हैं पंगल के आखरी दीन महान तिरुवल्यवर की जैन्ती मनाने का सवभाग्य हम देश्वासियों को मिलता है यह दीन बहान लेखक विचारक संतिरुवल्यवर जी को उनके जीवन को समर्पित होता है मेरे प्यारे देश्वासियों 2019 की यह आखरी मन की बात है 2020 में हम फिर मिलेंगे नया वर्ष नया दसक नय संकल्प नई उर्जा नया उम समंग नया उत्सा आईए चल पड़े संकल्प की पूर्ति के लिए सामर्थ जुटाते चले दूर तक चलना है बहुत कुछ करना है देश को नई उचाईयों पर पहुंचाना है 130 करोड़ देश्वासियों के पुर्षार्थ पर उनके सामर्थ झाल